नमस्कार दोस्तों मेरा नाम निर्मल्यादव है और स्वागत करता हूं आपका अपने इसी यूटीब चैनल में सबसे पहले हमें हमारे लाइफ का एक लक्ष निर्धारित होना चीए बट आज युवाओं का डिस्ट्रक्शन कहां पर जा रहा है वो अपने लक्ष की तरफ नहीं भाग रहे हैं क्यों कुछ लोग गोल सेट करके और सफ़ल बजाते हैं और कुछ लोगों को पता ही नहीं होता है कि गोल क्या होता है मुझे करना क्या है आज गाउं में चले जाओ जो वक्ति बट्टी बिजनस में हो विजनस ही किये जा रहा है आप जहां पर हो वह से आगे बढ़ने के लिए आपका प्लैन क्या है आप कैसे अपने आपको ग्रोथ पर लेकि जाओगे तो उसके लिए सिंपल सा है कि आपको अपने लिए गोल सेट करना पड़ेगा और गो गोल शेट करते हैं और जब हम on başmen a Action करने जाते हैं तो जब रमें बडरा गोल दीखता है तो एक्षन उसके संदों बहुत छोटा लिखता है और जब छोटा एक्षन दो तो माइंड में ऐसमें गॉलक तो इतना वारा है और एक्षन में उस बड़े गोल को रहने दो और उस बड़े गोल को छोटे-छोटे टुकडों में विभाजित करो और उन छोटे-छोटे टुकडों पे आपके ये छोटे-छोटे actions काम करेंगे आप अभी ये बोलोगे कि आप तो ये बोल रहे हैं कि अभी बड़े goal set मत करो बट हाँ बड़े goal अपने mind में रहने दो उसको टुकड़ों में विभाजित करो और फिर उसे हिसाब से आपका जो action है equivalent लगेगा तो हमें अपने goal set करना है बट उन goals को टुकड़ों में डिवाइट करना है जैसे माल दो आपको करोडों की एक company बनानी है अब करोडों की company mind में आगे बट action है कि अभी आप कुछ बहुत ज़्यादा नहीं करने तो दीरे दीरे आप उस पे plan बनाना चालो किजिए आपको अगर मीलों की दूरी तरह करनी है तो आपको steps चलना शुरुआत करना पड़ेगा और एक दिन में दो दिन में सफलता नहीं मिलती सफलता की guarantee नहीं है तो एक दो दिन में दो-चार साल में मिल जाएगी बट एक चीज मैटल करता है वो है आपका consistency अपके goal के प्रटी आपका consistency ही आपको बिचेता बनाएगा बरना दुनिया की कोई ताकत नहीं है जो आपको सफल बना दे क्योंकि दो दिन काम किया चार दिन काम किया दस दिन आराम किया क्यों क्योंकि result आते नहीं दिखा तो आपके में आया कि ठीक है रिजल्ट नहीं आ रहा है तो थोड़ा रेश्ट कर लेते हैं और फिर ऐसा करके आप अपने गोल को यूं ही रहने देते हैं बहुत बात देखा है लोगों ने गोल तो लिखा है बट अचिब्मेंट के नाम पर जेरो रहते हैं कई बार लोगों से सुना है वो बोलते हैं कि हमने हर चीज को लिखिद डेट के साथ अचीब किया है पर कैसे क्या है उन्होंने अपने लिए गोल ने रहरत किया और फिर उस गोल के अनुरूप उन्होंने 23 घंटा 20 घंटा 18 घंटा अथक परयास किया तब जाके आज वो उस मुकाम तक पहुंचे हैं त उसे हम सबी net निए और बिना लिखित गोल के अंकों के सामने चीजें नहीं रटी कि हमें चाहिए क्या और जब पता नहीं हो कि हमें क्या चाहिए तो हमारे एक्संस भी कुछ नहीं वाले ही आते हैं क्योंकि जब हमारे पास कुछ लक्ष नहीं है अब जब लक्ष नहीं है तो हमारे एक्संस क्या आऊंगे तीवी देखना, मॉबाइल गेम खेलना, कायर्टून देखना, आराम करना, खाना और सोजाना, यही चीज़े होती है, क्योंकि जब आपके पास लक्षे नहीं है, तो आप बहुत ज़्यादा मैसिव एक्सन दोगे, ऐसा उमीद नहीं होता है, तो अगर आपको अपने कराता रहेगा, कि आपका यह गोल है, और आपको इसके लिए काम करना है, और तब आपके अंदर से मोटिवेशन आएगा, कि जी हाँ, मेरे को अचीब्मेंट करना है, इसलिए मुझे प्रहास करना करेगा, और यह सेल्फ डेडिकेसन होता है, आपको कोई दूसरा फोर्स कर तो आप काम सायद उस लेवल पे जाके नहीं करते हैं, जबकि आप खुद से सेल्फ आवेर हके काम करते हो, तो आप बहुत ज़्यादा प्रड़क्ति होते हो, और बहुत पावर्फुल बनते जाते हो, तो हमें अपने आपको पावर्फुल बनाने के लिए गोल्स पे रहा मिलेगी, तो मंजील तक जाने के लिए आपको सुरुवात आज से करना है, तो आज अपने लिए एक गोल निधारिट करो, चाहे छोटा ही गोल, चाहे एक कॉफी के लिए ही आपका गोल होकी, भाई मेरे को आज से एक ओभी यहां से मिलनी चाहिए, भाई मुझे रुपय का एक यह चीज करना है, कुछ तो एक गोल निषाय करो, ताकि वो आपको ड्राइब कर सके अगे जाने के लिए, तो उम्मीद करता हूँ कि आपको यह थौट अच्छा लगा होगा, वीडियो कैसा लगा, कमेंट करके बताईए, वीडियो अगर अच्छा लगा तो इसको पुरग बहुत बहुत धन्यवाद